Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, reader से आपको अपलोड कर रहा हूँ 7th class second language Telugu और इसके क्वेश्चंस भी, भी अपलोड करूँगा, इंपॉर्टेंट भी अपलोड करूँगा। एक बार आप रीडर से देख लेके जाइए क्योंकि 7th class के रीडर है। आपको 7th class सितंबर तक आपको पढ़ना है, सितंबर है 8 लेसन तक आपको पढ़ना है। तो इसके अंदर से क्या-क्या पूछा जाएगा मैं सारे टिक कराऊंगा, आप टिक कर लीजिए, अच्छी तरह याद कर लीजिए। इस सेट के कुछ भी आपको नहीं आएगा। ये सारे पिक्चर्स आपको याद करके जाना है, ये सारे पेज नंबर 7 के, क्योंकि ये सारे पिक्चर्स आपको पूछेगा इसके नेम्स लिखने के लिए। और उसी तरह यहाँ से भी ये भी पिक्चर्स आपको पढ़कर जाना है SA1 के लिए। ये सारे पिक्चर्स के नेम्स आपको दिए गए हैं और इसके नेम्स आपको लिखना है। और उसी तरह यहाँ पर देखिए ये आपको पढ़ना है कि मैच करके आपको लिखना है। यहाँ पे ये अच्छी तरह पढ़कर आपको जाना है क्योंकि आपको पूछेगा। उसी तरह यहाँ पर ये पिक्चर्स दिए गए हैं, ये पिक्चर्स भी आपको अच्छी तरह पढ़ना है। पेज नंबर 11 पे है। और अब नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे हम, यहाँ से देखिए ये भी आपको पढ़कर जाना है, ये भी आपको पढ़कर जाना है। यहाँ पे क्या कह रहा है, ये पिक्चर को देख के वर्ड इसके अंदर अंडरलाइन करना है। और यहाँ पर देखिए जहाँ जहाँ गुणिताल के अक्षर आ रहे हैं उसको क्या करना है, सर्कल डालना है इस तरह आपको। उसी तरह ये पिक्चर्स भी आपको देख लेके जाना है क्योंकि पिक्चर्स पे ज़्यादा ध्यान रखना है। अब ये वत्तुलु पढ़ना है आपको, ये वत्तुलु आपको कंप्लीटली दिए जाएंगे, कावत्तु डावत्तु क्या है अच्छी तरह आपको याद करना है। अब लेसन्स में आ जाएंगे तो पहले ये याद कर लीजिए, ये आपको पूछेगा लॉन्ग में। और उसकी तरह यहाँ पर ये याद कर लीजिए फर्स्ट लेसन में से। उसी तरह ये याद कर लीजिए, जता परचंडी मैच करना है इस वाले लेसन में से। और सेकंड लेसन में से आपको पढ़ना है ये गावत्तु लगाने के आपको पढ़ना है सेकंड वाले लेसन में से। और यहाँ से आपको पढ़ना है ये सर्कल्स डालना है आपको, जो भी इसका वर्ड होगा उसको। और यहाँ से आपको ये पिक्चर्स को देखकर इसके नेम्स आपको लिखना है, ये आपको याद करना है। और नेक्स्ट लेसन में से यहाँ से देखिए, यहाँ से आपको ये याद करके जाना है, ये है लेसन नंबर, अ, थर्ड। और उसी तरह ये भी आपको याद करना है पिचुका के बारे में, आपको ओन सेंटेंसेस लिखना है, कोई दो आप याद कर लेना है इसके अंदर से, ऐसा नहीं है कि पूरे याद करना है। अब गज्जेलू लेसन में से आ जाएंगे तो गज्जेलू लेसन में से ये आपको अच्छी तरह देख लेना है सारे। और उसी तरह ये मैच करना आपको याद करना है क्योंकि ये किसी तरह एग्जाम में पूछेगा। नेक्स्ट चट्टू लेसन में आएंगे, चट्टू लेसन में आपको ये पढ़ना है टावत्तु लगाने का, और ये भी आपको पढ़ना है, ये दोनों को आपको अच्छी तरह याद करना है। और ये भी आपको याद करना है इस वाले लेसन में से।
और नेक्स्ट ये देखिए, ये वर्ड्स के बेस पर तीन वर्ड्स यहाँ पर लिखना है, इसको भी याद करना है। तो हम कितने लेसन्स देखे थे पढ़ने के लिए सितंबर तक के लिए हमारे लिए एट लेसन। तो सिक्स लेसन में से लड्डू में से देखेंगे हम, ये लड्डू में से ये याद करना है आपको, दावत तो जहाँ जहाँ यहाँ पर लिखना है आपको, फर्स्ट सेक्शन यही पूछेगा। और उसी तरह ये भी आपको लिखना है ओन सेंटेंसेस से। और ये पोएम है, ये पोएम दे के आंसर्स लिखो बोलेगा या इसको लीव कर दीजिए। एट सेवेंथ लेसन में देखेंगे, सेवेंथ लेसन में ये आपको पढ़ना है अच्छी तरह, और ये भी आपको पढ़ना है। यहाँ से दो ओन सेंटेंसेस आपको पढ़ना है। उसके बाद पेद्दला मोटा, इस वाले लेसन में से ये अच्छी तरह पढ़ना है आपको। ये पिक्चर के नेम्स की जगह क्या करना है, पिक्चर की जगह इसका नेम लिखकर लिखना होगा। मेरे वीडियोस आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपको वर्ड्स बना के लिखना है और यहाँ से आपको ओन सेंटेंसेस लिखना है। इस तरह आपको लिखना है। और लास्ट सेक्शन एक आपको पिक्चर ड्रॉ करने के बारे में भी दिएगा, वो भी एक आपको देख लेके जाना होगा। तो ये था सिलेबस 7th क्लास का। ऑल सब्जेक्ट का भी मैं अपलोड करूँगा। ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स।